दूरदर्शन के तमाम दर्शकों को कवि राजेश जैन राही का भाव भरा सादर नमस्कार। कि आदर हो कानून का, प्रेम भाव हो मंत्र, समझो आया देश में प्यारा सा गणतंत्र।
हम्म। क्या बात।
आप सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत बधाई, हार्दिक शुभकामना।
क्या बात।
आज हम कविगण अपनी रचनाओं के माध्यम से, अपने गीत, अपनी गजलों के माध्यम से माँ भारती और अपने प्यारे देश भारत का गुणगान करेंगे। आज के इस कवि सम्मेलन के कार्यक्रम में मेरे साथ जो रचनाकार आज यहाँ उपस्थित हैं, मैं उन सबका परिचय आप सबके बीच में रखना चाहता हूँ। मेरी दाईं ओर हैं छत्तीसगढ़ के लाडले गीतकार परम आदरणीय श्री मीर अली मीर साहब।
नमस्कार।
आपका हार्दिक स्वागत है। आपको छत्तीसगढ़ शासन की ओर से साहित्य अलंकरण से अलंकृत किया जा चुका है। मेरे बाईं ओर हैं विख्यात कवयित्री सुमधुर कंठ की मालकिन डॉक्टर अर्चना पाठक मैडम।
स्वागत।
नमस्कार।
मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। और आप देख रहे हैं एक युवा चेहरा, युवा सोच को अपना स्वर देने के लिए, अपना तेवर देने के लिए हम सब के बीच में आज उपस्थित हैं युवा कवि मनोज शुक्ला।
नमस्कार।
जोरदार तालियों से सभी रचनाकारों का हार्दिक स्वागत है। सर्वप्रथम मैं अपने गीतों के माध्यम से, अपनी कविताओं के माध्यम से कहा जाए, मां भारती का गुणगान करने के लिए डॉक्टर अर्चना पाठक जी को इन पंक्तियों के साथ आप सबके बीच में आमंत्रित करना चाहता हूं
हम्म।
स्वागत है।
कि शब्द पिरोकर भाव में गीत बनाएँ एक,
हाँ।
क्या बात है।
शब्द पिरोकर भाव में गीत बनाएँ एक, करें कलम से आज हम भारत का
बहुत
का अभिषेक वाह
अभिषेक, करें
क्या बात है।
वाह
कलम से आज हम
भारत का
बहुत बढ़िया
भारत का
अभिषेक,
बहुत बढ़िया
अभिषेक।
बहुत सुंदर।
बहुत बढ़िया वाह।
श्रीमती अर्चना पाठक जी,
स्वागत।
स्वागत।
नमस्कार। आज मैं इस श्रृंखला में शुरुआत करते हुए हमारे देश के नौजवान जो कर्णधार हैं हमारे देश के, जिन्हें देश को आगे और आगे बढ़ाना है, उनका आह्वान करते हुए एक गीत प्रस्तुत करती हूँ।
हाँ।
स्वागत।
स्वागत है, स्वागत है।
स्वागत।
वतन के नौजवान तुमको वतन का रूप गढ़ना है।
आए है वाह अच्छा है
वाह
क्या बात, बढ़िया।
अच्छा है।
वतन के नौजवान तुमको वतन का रूप गढ़ना है।
तन अच्छा है।
वाह वाह।
क्या कहने?
जुनून के इन शिकंजों से वतन को अब उबरना है।
है आहा अच्छा है अच्छा
वाह वाह।
बढ़िया बढ़िया है।
है।
वतन के नौजवां तुमको वतन का रूप गढ़ना
अच्छा।
गढ़ना है क्या कहने?
है।
वाह वाह वाह।
अगर तुम रौ में बह जाओगे, उन सपनों का क्या होगा?
वाह।
वाह।
अच्छा।
अगर तुम रौ में बह जाओगे,
बह जाओगे।
उन सपनों का क्या होगा?
उन सपनों का क्या होगा?
हाँ
वाह वाह।
शहीदों की शहादत और उम्मीदों का क्या
वाह।
क्या होगा? अच्छा है अच्छा है अच्छा है
होगा?
वाह वाह वाह
क्या कहने?
अच्छी रचना है वाह।
वाह।
शहीदों की शहादत और उम्मीदों का क्या होगा?
क्या होगा? अच्छी रचना है।
वाह।
बहुत सुंदर।
बहुत लंबा है रास्ता, धूप है और दूर चलना है।
क्या बात।
वाह वाह वाह।
बहुत लंबा है रास्ता, धूप है और दूर चलना है।
अच्छा है।
वतन के नौजवां तुमको वतन का रूप गढ़ना है।
वाह वाह वाह।
बहुत सुंदर बहुत सुंदर।
बहुत बढ़िया।
दिखा दो कोई भी ताकत झुका तुमको नहीं सकती।
वाह वाह।
बढ़िया है।
दिखा दो कोई भी ताकत झुका तुमको नहीं सकती।
क्या कहने?
हाय हाय।
वाह।
कि शैतानों की शैतानी दिलों पर छा नहीं
हाय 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 हाय
वाह वाह
क्या कहने
सकती।
वाह।
हाय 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 अच्छा है वाह।
भाई वाह।
धन्यवाद। कि शैतानों की शैतानी दिलों पर छा नहीं सकती। कि अक्षय संस्कृति की जोत से आलोक लेना है।
हम्म।
कि
अच्छा है।
वाह।
अक्षय संस्कृति की जोत से आलोक लेना है। वतन के नौजवां तुमको वतन का रूप गढ़ना है।
वाह वाह।
है, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है,
बहुत सुंदर।
वाह वाह।
जुल्म के इन शिकंजों से वतन को अब उबरना है।
अच्छा है, अच्छा है।
वाह वाह।
वाह अच्छा है।
वतन के नौजवां तुमको वतन का रूप गढ़ना है।
बहुत बढ़िया, क्या
बहुत बढ़िया
बहुत बढ़िया
बात है।
बढ़िया रचना पढ़ी, वाह मज़ा आ गया।
बहुत बढ़िया। ये थी डॉक्टर अर्चना पाठक जी, वतन के नौजवानों को आह्वान करती हुई देश का रूप गढ़ने के लिए बहुत ही प्यारा गीत डॉक्टर पाठक ने प्रस्तुत किया। आइए इस कवि सम्मेलन को गति प्रदान करते हैं और छत्तीसगढ़ के हमारे ऐसे लाडले गीतकार जिन्होंने अपने गीतों के माध्यम से छत्तीसगढ़ का नाम पूरे देश में रोशन किया है, मैं ऐसे हमारे आदरणीय गीतकार श्री मीर अली मीर साहब को इन दो पंक्तियों के साथ काव्य पाठ के लिए आमंत्रित करना चाहता हूं कि रहे तिरंगा देश का विश्व पटल पर खास,
स्वागत। अहो
क्या बात है।
रहे तिरंगा देश का विश्व पटल पर खास, भूल सभी मतभेद हम आओ करें प्रयास।
देश का
क्या कहने, वाह वाह, धन्यवाद।
वाह वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
स्वागत है।
गणतंत्र दिवस की अनंत शुभकामनाओं के साथ भारतीयता का दर्शन देखें। मंदिरों में घंटियाँ, मस्जिदों में अजानें,
मंदिरों में घंटियाँ मस्जिदों में जाने, वाह अच्छा है।
वाह वाह।
मंदिरों में
आहा
वाह।
घंटियाँ, मस्जिदों में
अजाने,
वाह
वाह वाह।
अजाने, कलीसिया की गूंज कहीं, गुरुवाणी की
वाह, बहुत खूब, बहुत खूब।
आय हाय आय हाय आय हाय।
सदाएं।
वाह वाह।
मेरे गुलशन की शान है, मेरे गुलशन की शान है।
आहा
वाह।
वाह
ये है भारत दर्शन
मेरे गुलशन की शान है।
बहुत बढ़िया।
कि जागती धरा में झुकता आसमान है,
वाह।
वाह
कि जागती धरा में झुकता आसमान है, ये देश मेरा देश मेरा देश ही महान
आय हाय आय
वाह वाह
है।
हाय
वाह वाह।
ये देश मेरा देश मेरा देश ही महान है।
वाह सर।
कि जागती धरा में झुकता आसमान है। हरियाली सपनों में रंग भर रही है।
वाह वाह वाह।
स्वच्छ भारत अभियान।
वाह।
कि हरियाली सपनों में रंग भर रही है। स्वच्छ है परिवेश देखो सपने बुन रही कि स्वच्छ है परिवेश देखो सपने बुन रही है।
वाह वाह वाह
आन है बान है सुरक्षा में जहान है।
वाह वाह।
और ये देश मेरा देश मेरा देश ही महान कि जागती धरा में झुकता आसमान है।
वाह वाह वाह।
और देखें कि सागर को नाप लूँ मैं अपने कदम ताल से।
सागर।
कि सागर को नाप लूँ मैं अपने कदम ताल से।
वाह
और क्षितिज को भी छू लूँ मैं अपने ही कमाल ये है भारत दर्शन।
वाह।
के सागर को नाप लूँ मैं अपने ही कदम ताल से। सागर को नाप लूँ मैं अपने कदम ताल से। क्षितिज को भी छू लूँ मैं अपने ही कमाल जान है जहान है प्रत्यंच में कमाल।
वाह सर वाह। वाह वाह
कि जान है जहान है प्रत्यंच में कमान है। और ये देश मेरा देश मेरा देश ही महान है।
वाह वाह।
कि जागती धरा में झुकता आसमान और मीठे जल के स्रोत यहाँ स्वस्थ मन की आशा।
वाह वाह।
सबका विकास। के मीठे जल के स्रोत यहाँ स्वस्थ मन की आशा। अगाध है असीम है गढ़ने की अभिलाषा। अगाध है असीम है गढ़ने की अभिलाषा। धुले हुए हाथों में के धुले हुए हाथों में पावन पकवान है।
वाह।
ये देश मेरा देश मेरा देश ही महान है। कि जागती धरा में झुकता आसमान है। कि जागती धरा में झुकता आसमान है। ये देश मेरा देश मेरा देश ही महान है। ये देश मेरा देश मेरा देश ही महान है।
बहुत बढ़िया गीत। ये देश मेरा देश मेरा देश ही महान है। बहुत ही अच्छा प्यारा सुमधुर गीत दिल की गहराइयों तक उतर जाने वाला।
आदरणीय मीर साहब को मैं इस गीत के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ, शुभकामना देता हूँ। पहली बार यह गीत, बिल्कुल नया गीत मैंने आज सुना उनके श्रीमुख से। आइए कवि सम्मेलन को और गति प्रदान करते हैं और युवा तेवर को अपनी वाणी देने हेतु मैं युवा कवि मनोज शुक्ला को आप सबके बीच में आमंत्रित करना चाहता हूँ इन पंक्तियों के साथ कि कला पढ़ो विज्ञान भी,
क्या बात है।
हाँ।
कला पढ़ो विज्ञान भी, मनोज, कला पढ़ो विज्ञान भी, अचरज जानो आठ,
हम्म।
हाय।
प्रथम पृष्ठ पर हो मगर देश प्रेम का पाठ।
बहुत सुंदर बहुत
क्या बात है भाई वाह
वाह वाह।
सुंदर।
वाह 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 बढ़िया है।
मनोज शुक्ला,
दूरदर्शन के सभी दर्शकों को मनोज शुक्ला का सादर नमस्कार। मैं चार पंक्तियाँ गणतंत्र दिवस के पावन अवसर पर शुभकामनाओं की पढ़ना चाहता हूँ कि
स्वागत स्वागत।
स्वागत।
स्वागत है।
गाता रहे गुनगुनाता रहे, गाता रहे गुनगुनाता रहे, जश्न आज़ादी का मनाता रहे।
हम्म। बढ़िया है।
वाह वाह
मैं रहूँ ना रहूँ, तुम रहो ना रहो, मैं रहूँ ना रहूँ, तुम रहो ना रहो, मेरा भारत सदा
वाह भाई। तुम रहो ना रहो क्या कहने।
वाह वाह
मुस्कुराता रहे, बहुत
मुस्कुराता रहे,
वाह वाह मनोज,
सुंदर बहुत सुंदर
मैं
वाह।
वाह वाह।
रहूँ ना रहूँ।
बहुत सुंदर।
वाह भाई वाह।
एक कविता मैं पढ़ना चाहता हूँ अखंड भारत के इतिहास की,
स्वागत।
स्वागत।
कि विश्व समूचा पूर्व काल में जम्बूद्वीप कहलाता था। भारत
हम्म।
अच्छा।
का क्या इतिहास रहा है
स्वागत
हम्म हम्म।
कि विश्व समूचा पूर्व काल में जम्बूद्वीप कहलाता था, इंदु सरोवर जिसके पद प्रक्षालन करने आता
स्वागत।
आता था,
था,
वाह
वाह।
वाह।
हिमवान से सिंहवान तक पर्वत पहरेदार हुए, राम कृष्ण मत्स्य बौद्ध सब गोविंद के अवतार हुए।
वाह।
बहुत
हम्म।
तब ब्रह्मा मनु ययाति से हमें पूर्वज का यश गान मिला, सात समंदर के समान तर हमको हिंदुस्तान
वाह। कान मिला
बहुत
मिला,
वाह मनोज, वाह।
सुंदर, वाह
बाबा।
सात समंदर के समान तर हमको हिंदुस्तान मिला।
वाह। बहुत अच्छा। हिंदुस्तान।
क्या कहने भाई वाह।
वाह मनोज,
हमको क्या करना है?
स्वागत।
तब आर्यवर्त लाने का पुनः प्रयत्न करेंगे, वंदे मातरम, भारत तुझे अखंड करेंगे, वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे
हम्म। तरम वंदे मातरम वाह।
वाह
वाह
मातरम वंदे
वंदे
वाह वाह मनोज,
मातरम।
मातरम बढ़िया है।
कि तीर्थ इस पावन धरती वाले हमसे छूट गए,
हम्म।
अच्छा है।
जो भी आए मित्र बने बनकर हमको लूट गए।
बहुत सुंदर।
बढ़िया।
लक्ष्य संयमी पुष्कर सब अजनाभ वर्ष कहलाता था, सुमेरु पर्वत के शिखर पर भगवा ध्वज लहराता था,
हम्म।
वाह
वाह भाई।
जिसके यश गान सभी वेदों में गाए जाते हैं,
जाते हैं।
वाह।
उसी राम के वंशज भी विदेशों में पाए जाते हैं।
क्या कहने।
वाह भाई वाह, सही,
तब हमें संकल्प करना है कि राम राज्य लाने का पुनः प्रयत्न करेंगे, वंदे मातरम,
बहुत सुंदर।
वाह वाह।
भारत तुझे अखंड करेंगे, वंदे मातरम वंदे
तरम वंदे
वंदे
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
मातरम।
मातरम वंदे
वंदे
बहुत सुंदर बहुत
क्या कहने
मातरम, बहुत बढ़िया।
मातरम वंदे मातरम।
वाह।
वह अखंड भारत जिसको कुरुवंशों ने है अलग किया।
क्या कहने?
भारत को सबसे पहले खंडित कुरु और कुरु और पुरु भाइयों ने किया था कि वह अखंड भारत जिसको कुरुवंशों ने है अलग किया, वह अखंड भारत जिसको मुगलों ने छीना अलग किया, वह अखंड भारत जिसमें भगत सिंह ने जन्म लिया, वह
वाह।
क्या बात।
अखंड भारत जिसको अंग्रेजों ने कई खंड किया, वह अखंड भारत जो सरदार पटेल का सपना था, वह अखंड भारत जिसमें तो मान सरोवर अपना
हम्म। वाह।
वाह वाह वाह
था, वह
वाह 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 वाह।
बहुत सुंदर
वाह।
अखंड भारत जिसमें तो तो आज
बहुत सुंदर।
मान सरोवर।
मानसरोवर।
संकल्प लेना है कि इस खंड खंड भूमि को पुनः अखंड करेंगे वंदे मातरम,
तरम
बहुत बढ़िया।
भारत तुझे अखंड करेंगे वंदे मातरम वंदे
वंदे
तरम वंदे
बहुत बढ़िया।
मातरम वंदे
मातरम क्या कहने?
बहुत सुंदर
मातरम वंदे
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया
बहुत
मातरम।
मनोज।
वाह भाई मनोज वाह।
आइए इस कवि सम्मेलन के संचालक को आमंत्रित करता हूं मैं। जैसे एक भोजन की थाली होती है, भोजन कितना भी अच्छा हो लेकिन उससे परोसने का जो तरीका होता है उससे भोजन का स्वाद बदल जाता है। ऐसे ही कवि कितने भी अच्छे हों, संचालक की एक विशेष भूमिका होती है। हमारे बीच में आज संचालक राजेश जैन राही जी उपस्थित हैं, जिन्होंने छह पुस्तकें जिनकी आ चुकी हैं अभी, और इनकी एक पुस्तक है पिता छांव वटवृक्ष के, जिसे गोल्डन बुक ऑफ वर्ल्ड ने रिकॉर्ड घोषित किया है। मैं जोरदार तालियों के बीच आमंत्रित करता हूं कवि राजेश जैन राही जी।
स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद मनोज।
स्वागत।
बहुत अच्छा गीत तुमने सुनाया। युवा सोच को तेवर दिए। निश्चित रूप से अखंड भारत की हम सब की कामना है। माँ भारती के चरणों में, अपने प्यारे देश के चरणों में मैं कुछ छंद समर्पित करना चाहता हूँ।
स्वागत है भाई।
छंद से पहले एक दोहा
स्वागत।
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 कि इज़्ज़त की रोटी मिले अमन चैन के साथ,
हम्म।
आहा, इज्जत की रोटी मिले।
इज़्ज़त की रोटी मिले
अमन
अमन चैन
अमन चैन के साथ,
चैन के।
के साथ।
रहे तिरंगा देश का ऊँचा अपने हाथ।
आहा
वाह।
बहुत सुंदर बहुत
आए है।
कि भारती की वंदना के गीत मैं लिखूँगा सदा, लेखनी से समझौता कर नहीं सकता।
सुंदर।
अहो
हाँ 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 हाँ।
कि भारती की वंदना के गीत मैं लिखूँगा सदा, लेखनी से समझौता कर नहीं सकता।
वाह।
गढ़ नहीं सकता मैं भेदभाव की दीवार, मरने से पहले मैं मर
अहो,
मर
नहीं
मर नहीं
नहीं सकता।
सकता।
बहुत
सकता है, अच्छा है,
वाह।
सुंदर बहुत सुंदर।
और माता भारती तो सदा दिल में विराजती है, प्यार के बिना मैं तेरे तर नहीं सकता।
मरने से पहले मर नहीं सकता। हम्म,
वाह।
वाह भाई वाह।
और शेर की दहाड़ दे माँ बल दे विवेक वाला, शेर की दहाड़ दे माँ बल दे विवेक वाला, आती रहे सुनामी में डर नहीं सकता।
हो, डर नहीं सकता है, अच्छा
क्या कहने?
बहुत खूब बहुत खूब।
है, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है।
कि वादा अपने आप से करना ये श्रीमान, वादा
हम्म।
वादा अपने आप अपने आप से करना ये श्रीमान
अपने आप से करना ये श्रीमान, पंथ सदा पीछे रहे पहले हिंदुस्तान।
मान।
रहे, वाह,
वाह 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 बढ़िया है बहुत
बहुत
तब मैं कहना चाहता हूं, बहुत
अच्छा है।
अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है।
बहुत धन्यवाद, कि प्रेम की किताब में हो आपका भी योगदान,
स्वागत।
हम्म,
त्याग दया करुणा के पृष्ठ जोड़ दीजिए।
अहे,
वाह।
कि प्रेम की किताब में हो आपका भी योगदान, त्याग दया करुणा के पृष्ठ जोड़ दीजिए।
बहुत सुंदर। योगदान।
हो,
क्या कहने?
उपदेश का नहीं है उपयोग कुछ यहाँ, उपदेश का नहीं है
हम्म,
उपयोग।
उपयोग कुछ यहाँ, बाहों का कमाल कर धारा मोड़ दीजिए।
आए
बहुत
वाह वाह वाह
है,
और दामिनी की ओर उठे नज़र नापाक कोई।
वाह। हम्म।
दामिनी से मेरा आशय है अकेली कोई लड़की जो संकट में हो कि दामिनी की ओर उठे नज़र नापाक कोई बढ़कर दुष्ट की वो आँख फोड़ दीजिए। और जाति धर्म संप्रदाय में नहीं बटेगा देश। जाति धर्म संप्रदाय में नहीं बटेगा देश।
बढ़िया।
भेदभाव वाली हर दीवार तोड़ दीजिए।
तोड़ अच्छा है अच्छा है अच्छा है, अच्छा
जैन जी, वाह।
कि मुद्दा हो जब देश का उठे एक आवाज़।
हाँ।
हम्म।
मुद्दा हो जब देश का उठे एक आवाज़। गीत सभी का एक हो एक सभी के साथ।
क्या कहने वाह।
तब मैं कहना चाहता हूँ कि जननी के चरणों में बार बार है प्रणाम।
स्वागत।
हम्म।
जननी के चरणों में बार बार है प्रणाम। मातृभूमि शत शत दिल से नमन है।
अहो।
और गोद में खिलाया मुझे चलना सिखाया मुझे। आशीषों से आपके ही खिला ये चमन है।
अच्छा
क्या कहने
मुझको विवेक मिला छांव मिली मीठी मीठी। मान पहचान और साथ में अमन है।
वाह भाई वाह।
और गलती को मेरी मात मन से लगाना मत। गलती को मेरी मात मन से लगाना मत। एक तू है मेरी और प्यारा ये वतन है।
क्या कहने?
कि कलम वही है काम की लिखे देश के गीत।
है कलम वही है काम
मनोज, कि कलम वही है काम की लिखे देश के गीत।
कलम वही है
हाँ।
माता का वंदन लिखे लिखे पिता की प्रीत।
वाह। अच्छा है अच्छा है अच्छा है
बहुत खूब।
कि दिल में तिरंगा रहे जय हिंद होठ पे हो।
हाँ।
कि दिल में तिरंगा रहे जय हिंद होठ पे हो। भगत की कुर्बानी याद होनी चाहिए।
क्या कहने भाई।
और बहुत बहुत धन्यवाद। और खून में उबाल रहे नेताजी सुभाष जैसा साथ में कलाम वाली खाद होनी चाहिए।
वाह।
चाहिए अच्छा है ये।
और देश के खिलाफ यदि साजिश कहीं दिखे तो देश के खिलाफ यदि साजिश कहीं दिखे तो सिंह जैसी घन घोर नाद होनी चाहिए।
हाँ। होनी चाहिए।
और खेला है क्रिकेट खेला है क्रिकेट छक्के चौके रोज लगते हैं। खेल नहीं शौर्य में ही दाद होनी चाहिए।
वाह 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 वाह।
अच्छा है,
कि महिषासुर मारा गया मरा दुष्ट लंकेश।
महिषासुर मारा
हम्म
कि महिषासुर मारा गया मरा दुष्ट लंकेश। क्या बिसात आतंक की जाग उठा अब देश।
क्या कहने वाह।
और एक दो छंद।
स्वागत।
देश के जो हमारे वीर सैनिक हैं उनको समर्पित करते हुए अमर शहीदों को समर्पित करते हुए एक छंद सुनाना चाहता हूँ।
स्वागत है
स्वागत।
कि सैनिकों की आन पर भारत की शान पर नज़र उठे जो कोई प्रतिकार कीजिए।
हम्म। अच्छा है।
कि सैनिकों की आन पर भारत की शान पर नज़र उठे जो कोई प्रतिकार कीजिए।
अच्छा है।
और बेटियों के दम पे ही दमदार कल मिले।
हम्म।
बेटियों के दम पे ही दमदार कल मिले। नेह ज्ञान मान दे के अंगीकार कीजिए।
अच्छा है।
और जात पात की दीवार हक में नहीं किसी के। ओछे बंधनों को आप अस्वीकार कीजिए।
क्या कहने वाह।
और जीत आपको मिलेगी फूलों सी महकदार। जीत आपको मिलेगी फूलों सी महकदार। आप भी स्वयं को जरा पानीदार कीजिए।
क्या कहने जैन साहब वाह।
अच्छा है, अच्छा है,
कि रेखांकित कैसे करूँ वीरों का बलिदान।
हम्म। हो।
रेखांकित कैसे करूँ वीरों का बलिदान।
वीरों का
अच्छा है।
कलम छूट कर जागिरी अक्षर लहूलुहान।
वाह।
वाह
कलम छूट कर जागिरी अक्षर लहूलुहान। एक दो मुक्तक सुनाना चाहता हूँ।
स्वागत स्वागत पढ़ें।
कि लिखो मजदूर की पीड़ा मधुर मकरंद हो जाए।
हम्म। हाँ।
लिखो मजदूर की पीड़ा मधुर मकरंद हो जाए।
मधुर। क्या कहने।
त्याग लिखो किसानों का महकता छंद हो जाए।
वाह।
त्याग लिखो किसानों का महकता छंद हो जाए।
क्या
लिखो बलिदान वीरों का कहानी शौर्य की लिखो।
वाह वाह।
लिखो बलिदान वीरों का कहानी शौर्य की लिखो।
क्या कहने।
भारती का लिखो वंदन भारती का लिखो वंदन कलम रघुनंद हो जाए। भारती का लिखो वंदन कलम रघुनंद हो जाए।
क्या कहने।
एक छंद और समर्पित करना चाहता हूँ।
स्वागत स्वागत।
एक मुक्तक के मिले रोटी पसीने को सफल विज्ञान हो जाए।
हम्म।
मिले रोटी पसीने को सफल विज्ञान हो जाए। भारती ज्ञान का सबको सफल वरदान हो जाए।
वाह।
तिरंगा देश का लहरे तिरंगा देश का लहरे शान से हाथ में सबके।
वाह।
तिरंगा देश का लहरे शान से हाथ में सबके।
क्या कहने।
बजे फिर विश्व में डंका बजे फिर विश्व में डंका अलग पहचान हो जाए।
वाह भाई वाह।
वैसे तो मेरी पहचान हास्य व्यंग और श्रृंगार के कवि के रूप में है, मगर जब बात देश की होती है, मुद्दा जब देश का होता है, तो मेरी लेखनी ओज के स्वर भी लिखने की कोशिश करती है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
इसी भाव को रेखांकित करते हुए एक छंद और रखना चाहता हूँ।
स्वागत स्वागत।
कि माना मेरी लेखनी को प्रेम लिखना लुभाए, कि माना मेरी लेखनी को प्रेम लिखना लुभाए, आन पड़े वक्त तो ये आग बन जाएगी।
हाँ।
वाह।
और सैनिकों की आन पर भारत की शान पर तेज लेके तोप के भी आगे तन जाएगी।
होय। आहा।
और नायिका के नैन पर लिख ली गजल कई, बैरियों को मार खून से भी सन जाएगी।
होय।
और जियो और जीने दो का नारा हमने दिया है, घात करे कोई मौत से भी ठन जाएगी।
अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है।
क्या कहने।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बढ़िया।
आज के इस कार्यक्रम में जिन रचनाकारों ने मेरे साथ काव्य पाठ किया, मैं उन सबका हृदय तल से धन्यवाद ज्ञापित करता हूं।
बहुत बढ़िया।
मेरे साथ थे परम आदरणीय श्री मीर अली मीर साहब, मेरे साथ थी डॉक्टर अर्चना पाठक मैडम और युवा कवि मनोज शुक्ला। आप सभी से पुनः मुलाकात होगी। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।